नमस्कार, आप देख रहे हैं LIVE BIHAR और आपके साथ मैं अमन कुमार। Bihar विधान परिषद के सदस्यता के शपथ लेने के बाद सैयद शाहनवाज हुसैन सीधे तौर पे विपक्ष पे हमलावर होते हैं। आपको बता दूं कि 26 जनवरी को किसान आंदोलन की आड़ में जो दिल्ली के लाल किले में उपद्रव मचा, उसको लेके सैयद शाहनवाज हुसैन ने सीधे तौर पे कांग्रेस पे एक बड़ा आरोप लगाया। कहा है कि जिस तरीके से दिल्ली के लाल किला में उपद्रव मचाया गया, वो कहीं ना कहीं किसकी फंडिंग थी, कौन इसका फंड कर रहा था, वो सब जानता है और जांच में सभी कुछ पता चल जाएगा। क्या कुछ कह रहे हैं सैयद शाहनवाज हुसैन, आइए सुन लेते हैं।
देखिए, बहुत से इस आंदोलन के पीछे जो कांग्रेस खेल कर रही थी, उसके कई चुनाव लड़े हुए प्रत्याशी किसान संगठन का नाम बनाकर आ गए थे। पंजाब में कांग्रेस की सरकार है, पूरी योजना वहीं से बन रही थी और आगे बैनर लगाकर विपक्ष के नेता कई, खासकर कांग्रेस पार्टी, आम आदमी पार्टी और साथ में वहां पर ऐसे तत्व जो भारत के खिलाफ साजिश रच रहे थे, उन्होंने कहा ट्रैक्टर रैली करेंगे, गणतंत्र है और हम गणतंत्र में मनाने का अधिकार है। सरकार ने परमिशन दी, उन्होंने सारे वादे तोड़ दिए और ट्रैक्टर के बड़े बड़े टायर के नीचे भारत के लोकतंत्र को, गणतंत्र को कुचलना चाहते थे। भारत को उन्होंने बदनाम किया, पूरे भारत की मान मर्यादा को ठेस पहुंचाई। आज राकेश टिकैत के आंख में आंसू है, लेकिन 26 जनवरी को 135 करोड़ लोगों के आंखों में आंसू था, जब वो देख रहे थे कि हमारा वो लाल किला के प्राचीर पर जाकर जहां भारत का तिरंगा फहराया जाता वहां पर झंडा फहरा दिया। और विपक्ष के लोग कह रहे हैं कि आपने कार्रवाई क्यों नहीं की, क्योंकि विपक्ष के नेता इंतजार कर रहे थे कि वहां पर यह सब घटना घटेगी, गोली चलेगी, लाश गिरेगी और लाश पर ये लोग आकर आंसू बहाकर मातम करके फिर से नरेंद्र मोदी की सरकार को बदनाम करेंगे। इसलिए दिल्ली पुलिस को बहुत, मैं भी दिल्ली पुलिस कवर हूँ, मेरी सुरक्षा में वो पिछले 20 साल से साथ में रहते हैं, मुझे भी बहुत दर्द हुआ। और वो कौन थे दिल्ली पुलिस के लोग? वो किसान के बेटे हैं, उनको इन्होंने मारा, कई की हड्डी टूट गई, कई की जिंदगी दांव पे लगी। ये अपने ही देश के पुलिस को, पैरामिलिट्री फोर्स को जिस तरह मारने का काम किया, इसके लिए देश के लोग इनको कभी क्षमा नहीं करेंगे।
क्या उदित राज जैसे नेता क्या क्या उदित राज जैसे नेता
ले, लेकिन कांग्रेस तो कह रही है कि बीजेपी के गुंडे थे वहां पे लाल किला पे उपद्रव
ये ये सब
एक मिनट एक सवाल और एक एक
मचाने के लिए।
सब जांच में पता लगेगा।
सवाल और। क्या उदित राज जैसे नेता?
तो आपने सुना, सीधे तौर पे उनका कहना था कि लाल किला में जो भी उपद्रव मचाया गया उसकी फंडिंग कांग्रेस और आम आदमी पार्टी जैसे लोग किए हैं और सरकार उसकी जांच में जुट चुकी है, जल्द ही सभी कुछ सामने आ जाएगा। वहीं दूसरी तरफ उन्होंने दिल्ली पुलिस के जो साहसिक कदम को सराहनीय बताया और कहा कि जिस तरीके से हिंसा होते हुए भी दिल्ली पुलिस ने एक साहसिक कदम उठाया और किसी भी लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाया, दिल्ली पुलिस को हम धन्यवाद देते हैं। वहीं दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कहा कि मेरी सुरक्षा में भी दिल्ली पुलिस रहती है और ऐसे में दिल्ली पुलिस के साथ इस तरीके जो घटना की गई है वो काफ़ी निराशापूर्ण है। अब देखने वाली बात है कि शाहनवाज हुसैन के इस बयान के बाद क्या कुछ कांग्रेस की तरफ से प्रतिक्रिया आती है। सही तमाम अपडेट्स LIVE BIHAR देते रहेगा। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
LIVE BIHAR YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।